Hey guys, this is Ali Naqi Khan and you are watching The Literature Man. Today we will summarize a comic novel, Joseph Andrews, written by an English novelist and dramatist, Henry Fielding. ये नॉवल एक कॉमिक नॉवल है, मतलब इसमें कॉमेडी भी पाई जाती है। इस नॉवल के राइटर Henry Fielding का कहना है कि this is a comic epic poem in prose, यानी नसर में लिखी गई, प्रोज में लिखी गई एक कॉमिक एपिक पोइम है। कॉमिक मीन्स कि इस नॉवल में कॉमेडी पाई जाती है। एपिक पोइम मीन्स कि ये एक तवील नज्म है जो किसी के कारनामों पर या एडवेंचर्स पर लिखी गई है किसी शख्स के। एंड प्रोज मीन कि ये नसर है, मतलब कि ये एक ऐसी प्रोज है जिसे एपिक पोइम की सूरत में लिखा गया है, यानी इसमें एडवेंचर्स का जिक्र किया गया है। किसके एडवेंचर्स का? यही वजह है कि इस नॉवल का पूरा नाम the history of adventures of Joseph Andrews and of his friend Abraham Adams था। ये novel Joseph Andrews Henry Fielding का पहला नॉवल है। Henry Fielding को फादर ऑफ इंग्लिश नॉवल भी कहा जाता है। The novel was published in 1742 and it is set in 18th century Paris and London. So let's summarize the novel, discuss its themes, symbols and characters. Joseph Andrews. Joseph Andrews एक बहुत ही लेंथी नॉवल है। मैं कोशिश करूंगा कि शॉर्ट टाइम में तमाम इंपॉर्टेंट चीज़ें, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्लियर कर सकूं इस नॉवल से related. I will introduce you some major characters of the novel. Joseph Andrews is hero of the novel. एक हैंडसम और नेक इंसान है जो कि लेडी बूबी के यहाँ एज अ फुटमैन, सर्वेंट यानी नौकर के तौर पर काम करता है। लेडी बूबी जोसेफ को अपनी तरफ माइल करना चाहती है, मगर जोसेफ इस लेडी बूबी के घर में एक मुलाजमा फैनी से मोहब्बत करता है। इसी चीज़ के इर्द गिर्द नॉवल की पूरी स्टोरी रिवॉल्व करती है। Mister Abraham Adams is best friend of Joseph. एक हमदर्द मगर मुफलिस यानी कंगाल शख्स है। ये इलाके में मौजूद चर्च का एक पादरी है जिसने शुरू से ही जोसेफ की जहानत और किरदार को परवान चढ़ाया है और उसे एक बाकिरदार अच्छा शख्स बनाया है। वो जोसेफ और फैनी की शादी के हक में है और इनकी मदद भी करता है। Joseph Andrews के साथ साथ अब्राहम एडम्स को भी इस नॉवल का सेंट्रल यानी मेन करैक्टर समझा जाता है।
Fanny Goodwill is Joseph beloved, एक खूबसूरत मगर पाक दामन लड़की जो कि जोसेफ की मोहब्बत है। नॉवल के स्टार्ट में इसे यतीम समझा जाता है, मगर आगे चलकर कहानी बदल जाती है। सर थॉमस बूबी, जिस घर में जोसेफ काम करता है, ये उसका मालिक यानी मास्टर था, मगर नॉवल में दिखाया गया है कि ये मर चुका है। लोग उसे एक डिसेंट इंसान के तौर पर याद करते हैं। Lady Booby sir Thomas Booby की विडो यानी बेवा, जो कि अपने इस गम और दुख से ध्यान हटाने के लिए कार्ड्स खेलती हुई दिखाई जाती है या फिर अपने सर्वेंट्स के साथ मसरूफ रहती है। वो जोसेफ की तरफ अट्रैक्शन महसूस करने लगती है और उसे अपनी तरफ माइल करना चाहती है, मगर जोसेफ ऐसी गिरी हुई हरकत करने से बाज रहता है। लेडी बूबी एक मगरूर, अनापरस्त और बेसब्र खातून है। Pamela Andrews is sister of Joseph Andrews, एक खूबसूरत और बाकिरदार लड़की है जो उसी शख्स से शादी कर लेती है जिसके यहाँ वो सर्वेंट के तौर पर काम करती थी। Mister Booby is the husband of Pamela. ये लेडी बूबी का भतीजा है और एक मगरूर शख्स है जो कि अपनी सर्वेंट पामीला से शादी कर लेता है। Mr and Mrs Andrews are parents of Joseph and Pamela. Mr and Mrs Wilson एक नोबल यानी शरीफ फैमिली है जिनके बड़े बेटे को बचपन में जिप्सीज यानी खाना बदोशों ने किडनैप कर लिया था। नोवेल में एंड पर आकर यह बात खुलती है कि जोसेफ इन्हीं का बेटा है, वही बेटा जिसको जिप्सीज यानी खाना बदोश किडनैप करके ले गए थे। The novel starts in eighteenth century Paris. Joseph Andrews ने जब से होश संभाला तो यही देखा कि वो सर थॉमस बूबी के यहाँ सर्वेंट के तौर पर काम कर रहा है। तब उसकी उम्र तकरीबन दस साल थी। अब नॉवल में बताया जाता है कि सर थॉमस बूबी और उनकी बीवी लेडी बूबी लंदन के लिए रवाना हो जाते हैं और जोसेफ को भी अपने साथ ले जाते हैं। तकरीबन एक साल बाद सर थॉमस बूबी का इंतकाल हो चुका है और उनकी बेवा लेडी बूबी बज़ाहिर गमगीन होने का ड्रामा कर रही है, मगर हस्बैंड के मरने के छः दिन बाद तक वो अपने दोस्तों के साथ कार्ड्स यानी ताश खेलने में मसरूफ रही। वो अपने सर्वेंट जोसेफ को अपनी तरफ माइल करना चाहती है, मगर जोसेफ खुद को महफूज रखता है।
इसके बाद यहाँ तक कि लेडी बूबी की एक ख़ास सर्वेंट मिसेस स्लिप स्लोप वो भी जोसेफ को सिड्यूस करने यानी वरगलाने की कोशिश करती है। जब लेडी बूबी देखती है कि जोसेफ उसके बहकावे में नहीं आ रहा और उसके साथ सेक्सुअल रिलेशंस नहीं बना रहा, तो वो गुस्से में आ जाती है और जोसेफ को उसकी तनख्वाह की रकम देकर घर से निकाल देती है। जोसेफ वापस पेरिस की तरफ रवाना हो जाता है, जहां वो अपने दोस्त अब्राहम एडम और अपनी बचपन की मोहब्बत फैनी से मिलेगा। अपने सफ़र की पहली रात ही दो बदमाश जोसेफ को लूट लेते हैं और इसे मार पीट कर मरने के लिए फेंक देते हैं। जल्द ही मुसाफिरों से भरी एक स्टेज कोच वहां से गुजरती है। ये सब मफाद परस्त यानी मतलबी लोग हैं जो इस स्टेज कोच में बैठे हैं, जो जोसेफ को मरता देखकर भी अपने साथ नहीं ले जाना चाहते। इनमें से एक लॉयर कहता है कि अगर ये शख्स यूं मर गया तो हम इसके जिम्मेदार हो सकते हैं। बस इस खौफ से ये जोसेफ को उठाकर अपने साथ ले जाते हैं और इसे पहनने के लिए कपड़े वगैरह देते हैं। ये लोग जोसेफ को अपने साथ एक इन यानी सराय में ले जाते हैं। वहाँ उस इन में काम करने वाली एक चैम्बर मेड जिसका नाम बेटी होता है, वो जोसेफ का ख्याल रखती है। एक सर्जन डॉक्टर जोसेफ के जख्मों का इलाज करता है। Chambermaid is a girl servant who cleans bedrooms and bathrooms in a hotel या इन, मतलब इन या होटल वगैरह में बेडरूम्स और बाथरूम्स की सफाई करने वाली जो सर्वेंट होती है उसको चैम्बर मेड कहते हैं। तो अब वो बेटी इसका ख्याल रखती है। जल्द ही यहाँ जोसेफ की मुलाकात अपने दोस्त अब्राहम एडम्स से होती है, जो अपने कुछ सरमन्स यानी खुतबे छपवाने के लिए लंदन जा रहा है। जोसेफ उसे देखकर खुश होता है, मगर एडम्स वो तो खुद खाली जेब है। एडम इस इनके मालिक मिस्टर टोवोस से अपने सरमन्स छपवाने के लिए कुछ रकम उधार लेता है, मगर वो ये सरमन्स छपवाने के लिए जिस बुक सेलर से मिलता है वो इन सरमन्स को पब्लिश करने से इनकार कर देता है। दूसरी तरफ इनकी चैम्बर मेड बेटी वो भी जोसेफ की तरफ सेक्सुअली अट्रैक्ट होने लगती है, मगर जोसेफ के इनकार के बाद वो इस इनके मालिक मिस्टर टोवोस के साथ नाजायज़ रिलेशंस कायम कर लेती है। एडम्स अपना सफ़र लंदन की तरफ जारी करने के लिए एक गुजरती हुई कोच में मौजूद सर्वेंट से कुछ लोन यानी उधार लेता है, मगर अचानक उसे याद आता है कि वो तो अपने सरमन्स घर पर ही भूल आया है जिन्हें वो पब्लिश करवाना चाहता था। एडम्स और जोसेफ अब एडम्स के घोड़े पर सवार होकर घर वापसी का सफ़र शुरू करते हैं।
रास्ते में ये एक और इन में कुछ देर के लिए रुकते हैं। वहां से रवानगी के वक्त गलती से अपनी गैर हाजिर दिमागी के बाइस, ध्यान ना होने के बाइस एडम्स घोड़े के बारे में भूल जाता है और बग्गी में सवार होने की बजाय पैदल चलने लगता है, जबकि जोसेफ बेध्यानी में घोड़ा भगाए जाता है। इस तरह ये दोनों अलग हो जाते हैं। रास्ते में एडम्स एक लड़की की चीख सुनता है और वो देखता है कि कुछ लोग जोसेफ की फियांसी यानी मंगेतर फैनी को अगवा करके ले जा रहे हैं। एडम्स फैनी को उन हमलावरों से बचाता है कि इतने में चंद लोगों का एक ग्रुप वहां आ जाता है। हमलावर बाकी तो फरार हो चुके होते हैं, लेकिन उनमें से बच जाने वाला एक शख्स इस लोगों के आने वाले ग्रुप से कहता है कि मैं तो मुसाफिर हूँ और एडम्स और फैनी मुझे लूट रहे थे, मार रहे थे। ये लोग एडम्स और फैनी को एक जस्टिस ऑफ पीस यानी जज के पास ले जाते हैं, जहां उनका फैसला किया जाएगा। रास्ते में ही एडम्स को यह इल्म होता है कि यह लड़की तो जोसेफ की बिलविड फैनी है, जो उसे तलाश करते करते लंदन की तरफ रवाना हुई थी। जस्टिस ऑफ पीस के सामने एक शख्स एडम्स को पहचान लेता है कि यह तो एक शरीफ पादरी है और इस तरह एडम्स और फैनी को रिहा कर दिया जाता है। इसके बाद एडम्स और फैनी सफ़र पर रवाना हो गए और आगे आने वाली इनमें उनकी मुलाकात जोसेफ से हुई, जो कि एडम्स का इंतज़ार कर रहा था कि वो पीछे से आ जाएगा। जोसेफ फैनी से शादी करने के लिए बेताब है, मगर एडम्स और फैनी उसे समझाते हैं कि अभी सब्र से काम ले। इस इन में एक पैडलर यानी फेरी वाला हॉकर जो आवाज़ें लगा लगा कर चीज़ें फरोख्त करता है, वो एडम्स को उसकी ज़रूरत की रकम उधार के तौर पर दे देता है। यहाँ से ये लोग अपना सफ़र जारी करते हैं और रास्ते में कई तरह के लोगों से मिलते हैं। रात के वक्त ये तीनों विल्सन नामी एक फैमिली के घर पनाह लेते हैं। मिस्टर विल्सन इन लोगों को अपनी लाइफ के बारे में बताते हैं और साथ ही बताते हैं कि उनके बड़े बेटे को बचपन में चंद खाना बदोश यानी जिप्सीज ने अगवा कर लिया था। सुबह के वक्त ये लोग यहाँ से रवाना होते हैं। रास्ते में शिकारी कुत्तों यानी हूंड्स का एक ग्रोह मिस्टर एडम पर हमला कर देता है। जोसेफ एडम्स को उन कुत्तों से बचाता है कि इतने में कुत्तों का मालिक वहां पहुंच जाता है। ये एक उदास स्क्वायर यानी एक ऐसा ज़मींदार शख्स है जिसे दूसरों को तकलीफ देकर दिली राहत और सुकून मिलता है और इसकी सेक्सुअल अट्रैक्शन भी बहुत ज़्यादा है। फैनी को देखते ही इसका दिल मचल जाता है और बजाय इन लोगों से कुत्तों को मारने पर बहस करने के ये उन्हें अपने घर रात के खाने पर बुलाता है। रात के खाने के बाद ये शख्स जिसे हंटर ऑफ मैन के नाम से भी जाना जाता है, ये अपने सर्वेंट्स को पीछे भेजता है कि वो रास्ते से फैनी को अगवा करके ले आए। रास्ते में उसके नौकर इन लोगों को तलाश कर लेते हैं।
जोसेफ और एडम्स को बेड के साथ बांध देते हैं, जबकि फैनी को उठाकर ले जाते हैं। कि इतने में बाई चांस लेडी बूबी के कुछ सर्वेंट्स का गुजर वहां से होता है और वो फैनी को पहचान जाते हैं। इस तरह वो फैनी को उन बदमाशों से आज़ाद करवा लेते हैं और फिर सब मिलकर जोसेफ और एडम्स उनको भी आज़ाद करा लेते हैं। यहाँ से अपना सफ़र जारी करने के बाद बिलाखिर ये लोग पेरिस में लेडी बूबी की रिहाइश गाह पर पहुंच गए। थोड़े ही वक्त में खुद लेडी बूबी भी लंदन से वापस पेरिस आ जाती है। लेडी बूबी एडम्स को कहती है कि जोसेफ और फैनी की शादी करवाने से इनकार कर दे, मगर वो कहता है कि वो दो प्यार करने वालों को अलग करने में उसकी मदद नहीं करेगा। इस शादी को रुकवाने के लिए लेडी बूबी एक वकील भी बुला लेती है जिसका नाम स्काउट होता है। मगर उस वक्त लेडी बूबी का नेफ्यू यानी भतीजा मिस्टर बूबी और उसकी बीवी पामीला वहां पहुंच जाते हैं। पामीला जोसेफ की बहन है। मिस्टर बूबी अपनी बीवी पामीला को किसी सूरत उदास नहीं देख सकता, इसलिए वो चाहता है कि पामीला के भाई जोसेफ की शादी हो जाए। मगर बाद में लेडी बूबी अपने भतीजे मिस्टर बूबी को अपने साथ साजिश में शामिल कर लेती है। दूसरी तरफ मिस्टर एडम्स का बेटा दरिया में डूबने लगता है तो एक पैडलर उसे बचा लेता है। ये वही पैडलर है जिसने इनमें भी इनकी मदद की थी। दूसरी तरफ लेडी बूबी अपनी साजिशों में लगी हुई है। इधर जोसेफ, फैनी, एडम्स और पैडलर रात का खाना एक एल हाउस यानी शराब खाने में खाते हैं, जहां पैडलर इन्हें बताता है कि मुझे अभी अभी मालूम हुआ है कि फैनी दरअसल मिस्टर एंड मिसेस एंड्रयूज की गुमशुदा बेटी है। इस तरह तो जोसेफ की बहन हुई और शादी नामुमकिन है। लेडी बूबी ये बात जानकर खुश है। इस रात में चंद और कंफ्यूजन्स भी जन्म लेती हैं, मगर सब फौरन ही ख़त्म हो जाती हैं। जैसे कि फैनी को मिस्टर एडम्स और मिसिस स्लिपस्लोप पर शक होने लगता है, फिर जोसेफ को फैनी और एडम्स पर जब वो इन्हें एक साथ कमरे में देखता है, मगर ये सब मिसअंडरस्टैंडिंग्स दूर हो जाती हैं। अगली सुबह मिस्टर एंड मिसिस एंड्रयूज आते हैं और ये बात वाज़ेह हो जाती है कि फैनी वाकया ही उनकी बेटी है जो बचपन में अगवा कर ली गई थी। मगर एक और सच, वो ये कि जोसेफ उनका हकीकी बेटा नहीं है। पैडलर फौरन से सोचने लगता है कि मिस्टर एंड मिसिस विल्सन, उन्होंने भी अपना एक बेटा खो दिया था जिसके सीने पर एक पैदाइशी निशान था, जैसा कि जोसेफ के सीने पर भी है। इतने में मिस्टर विल्सन भी वहां पहुंच जाते हैं और अपने बेटे जोसेफ को पहचान लेते हैं उस निशान से। लेडी बूबी के अलावा हर कोई जोसेफ और फैनी की शादी में शामिल होता है। शादी के बाद ये दोनों विल्सन फैमिली यानी मिस्टर एंड मिसेस विल्सन के साथ जाकर आबाद हो जाते हैं।
और मिस्टर एडम्स को अपने यहाँ एक चर्च मैन यानी पादरी, जबकि पैडलर को एक एक्साइज मैन यानी टैक्सीज वगैरह इकट्ठे करने वाले की जॉब पर रख लेते हैं। लेडी बूबी वापस लंदन चली जाती है। Main themes of this novel are pride and power, जो कि अपर क्लास यानी अमीरों के गरूर और ताकत के नशे की बात करता है ये नोवेल, जैसे कि lady Booby. Class and birth, पूरे का पूरा नॉवल ही करैक्टर्स की अपर क्लास या लोअर क्लास की बात करता है और बात करता है कि कौन सा करैक्टर किस फैमिली में पैदा हुआ। चेस्टिटी, कि कैसे जोसेफ, फैनी और एडम्स भी किसी भी किस्म की बेहयाई वाले काम यानी सेक्सुअल एक्ट से बाज रहते हैं। चेस्टिटी मीन वो पाक दामन रहते हैं शुरू से आखिर तक। हिपोक्रेसी, मुनाफकत, कि कैसे अपने हस्बैंड के मरने के फौरन बाद ही लेडी बूबी जिंदगी की अयाशियों की तरफ बढ़ने लगती है और कैसे स्टेज कोच में सवार लोग जोसेफ को बगैर किसी मतलब के सवार नहीं करना चाहते। ये भी हिपोक्रेसी है। चैरिटी, किसी की इमदाद करना या रहमदिली का इजहार करना, ये इस नॉवल का सबसे मेन थीम है। पूरे नॉवल में हम देखते हैं कि हर एक शख्स, हर एक अच्छा शख्स कहीं ना कहीं किसी ना किसी की मदद करता रहता है। जैसे कि जोसेफ को इनमें लाया गया, वहाँ बेटी ने उसकी देखभाल की, डॉक्टर ने उसके जख्मों वगैरह की इलाज वगैरह किया, पैडलर ने एडम्स को उधार रकम दे दी, विल्सन्स ने उन्हें रात अपने यहाँ ठहराया। ये सब चीज़ें चैरिटी के थीम को वाज़ेह करती हैं। Last theme is power of goodness, कि कैसे नॉवल के आखिर में अपनी अच्छाई की ताकत से जोसेफ और फैनी की शादी हो गई, एडम्स और पैडलर को एक अच्छी जॉब मिल गई। जोसेफ्स बर्थ मार्क, जोसेफ के सीने पर मौजूद स्ट्रॉबेरी की शक्ल का एक बर्थ मार्क जो कि उसकी असल पहचान को जाहिर करता है कि वो विल्सन्स का बेटा है। Characters नेम्स, जोसेफ एक खूबसूरत जवान और नेक लड़का है और उसका नाम भी प्रॉफिट जोसेफ यानी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के नाम से लिया गया है। इस तरह अब्राहम एडम्स एक पादरी है और उसका नाम भी दो प्रॉफिट्स के नामों से लिया गया है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। दूसरी तरफ बाकी करैक्टर्स जैसा कि लेडी बूबी या मिसिस स्लिप स्लोप का नाम ही उनके किरदार की तरह घटियापन को जाहिर करता है।
इन द एंड मैं इस नॉवल की एक खूबसूरत लाइन कोट करता चलूं, जिसे आप अपने पेपर अटेम्प्ट करते वक्त लिख सकते हैं। Joseph says, Mr. Adams hath often told me that chastity is as great a virtue in man as in woman. यानी पाक दामनी एक मर्द की इतनी ही बड़ी खूबी है जितनी एक औरत की। सो गाइस, इस नॉवल में कुछ जगह पर कॉमिक सीन्स यानी कॉमेडी भी यूज़ हुई है, जैसे कि कुत्तों का जोसेफ एडम्स और फैनी के पीछे लग जाना, और बाज़ जगहों पर रोमांटिक सीन्स भी यूज़ हुए हैं। So this is a romantic as well as comic novel by Henry Fielding. Take care, goodbye, tata, see you in the next video. Allah Hafiz.